Hello everyone, welcome to PH patho hub. फिर से हाजिर हूँ एक नए टॉपिक के साथ। टॉपिक का नाम है bio waste management, biomedical waste management. आप कई सारे नाम से इन्हें जानते होंगे। आज इसी टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे। ये आपके MLT, DMLT, BSc MLT का क्वेश्चन है जो अधिकतर आपको कभी-कभी इंटरव्यू में भी पूछ दिया जाता है, कभी-कभी इससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं कि हम कैसे किन तरह से बायो वेस्ट का management करते हैं। तो आज मैं इस टॉपिक पे बताऊंगा कि बायो वेस्ट जनरेट कैसे होते हैं और हम उन्हें कैसे मैनेज कर सकते हैं। कुछ कंटेनर के बारे में बताऊंगा, कुछ plastic bags के बारे में आप सबको बताऊंगा जिन्हें हमें मैनेज करने में काफ़ी आसानी होगी। हम दूर से ही समझ पाएंगे कि इस, इस कंटेनर में क्या है, उस कंटेनर में क्या है। और आज हम बात करेंगे इसे डिकम्पोज के बारे में भी कि इसका हम पूरी तरह से निराकरण कैसे कर सकते हैं, हम पूरी तरह से इसका अपघटन भी कैसे कर सकते हैं। ये सारी व्यवस्थाएं आज हम पढ़ेंगे। तो मैं बता रहा हूँ, waste generated during the diagnosis, testing, treatment, research और production of biological products for human beings और एनिमल। अगर uh, किसी भी तरह के हम टेस्ट कर रहे हैं लेबोरेटरी में, ट्रीटमेंट हो रहा है किसी भी हॉस्पिटल में, हम किसी रिसर्च फील्ड में हैं या फिर किसी भी तरह के हम नई चीज़ों को बना रहे हैं, तो जनरली वेस्ट जनरेट होते ही होते हैं। अगर आप घर में भी देखें, अगर आप आपकी माँ अगर कभी खाना बना रही हो तो होता है कभी-कभी सब्जी ज़्यादा बन जाती है, तो उसे क्या किया जाता है, हम सुबह होकर अगर नहीं खाते हैं या फिर बच जाता है, बहुत सारे भोज वोज होते हैं उनमें अगर बच गया तो हम उन्हें क्या करते हैं, वेस्ट को मैनेज करने का काम करते हैं, उसे कहीं फेंक कर आते हैं, किसी गड्ढे में उसे गड्ढे में दबा देते हैं ताकि वो महके नहीं, उससे और भी ज़्यादा बैक्टीरिया वैक्टीरिया ग्रो ना हो। उसका हम मैनेज करने की उसे कोशिश करते हैं, उसे वहाँ से हटाने की कोशिश करते हैं ताकि उससे बीमारियाँ और ज़्यादा ना फैलें। तो ठीक वैसे ही हमारे लेबोरेटरी में, हमारे हॉस्पिटल में भी होता है। आ, हम बैंडेज कर रहे होते हैं, हम टेस्ट कर रहे होते हैं, रिएजेंट के बोतल हो गए, हम कलेक्शन लेते हैं तो सिरिंज हो गया, निडल हो गया, ऐसी बहुत सारी तमाम चीज़ें हैं जिन्हें हमें हैंडल करना आना चाहिए कि हमें इन्हें फेंकना कहाँ है। क्योंकि अगर हम किसी टीबी के मरीज का अगर हम कलेक्शन लेते हैं तो हम उनका कलेक्शन तो ले लेंगे, लेकिन वो इन्फेक्टेड हो गया पूरा निडल, तो हम उसे डिस्पोज कहाँ करेंगे, हम उसे फेंकेंगे कहाँ, ये सबसे बड़ी बात आ जाती है। और कहीं हम राह चलते कहीं नाले में फेंक देते हैं, रोड में फेंक देते हैं, तो राहगीरों को प्रॉब्लम हो सकती है, आने आ, आने जाने वाले लोग, हो सकता है कल दिन मैं भी वहाँ से गुजरूँ तो मुझे भी वो इन्फेक्शन हो जाए। तो इन सारी चीज़ों से बचने के लिए, क्योंकि हमारा पूरा मेडिकल फील्ड ही बचने का है, हमें इन सारी चीज़ों से बचना है, तो इन सारी चीज़ों से बचने के लिए हमें किन तरह की सुविधाएं दी जाती है, किस तरह की हमें व्यवस्थाएं करनी चाहिए, ये टॉपिक उसके बारे में है।
जैसे कि आप लिखा पढ़ पा रहे होंगे, waste management is the necessary for the pathology laboratories because of federal and the state regulation that control and the restrict the disposable of the waste generated by all medical faculties. मतलब ये सरकार के द्वारा भी नियम लगाया गया है कि अगर आप किसी भी तरह का वेस्ट को जनरेट करते हैं, लेबोरेटरी में जनरेट करते हैं या फिर हॉस्पिटल में जनरेट करते हैं, तो आपको उसका प्रबंधन करना बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य है, नहीं तो लोगों को इन्फेक्शन फैल सकता है, लोग और भी ज़्यादा संक्रमित हो सकते हैं। तो ये सारी बातों का ध्यान में रखने के लिए bio waste management आपके चैप्टर में डाला गया है, क्योंकि आगे चल के आप भी टेक्नीशियन बनेंगे, आप भी वेस्ट जनरेट करेंगे, तो इसे कैसे हैंडल किया जाए। मुख्य रूप से हमारे पास तीन तरह के वेस्ट जनरेट होते हैं। पहला Medical West हम जिसे कहते हैं। Medical West किसे कहेंगे? जैसे कि हमारे पास सिरिंज हो गए, आईवी बोटल्स हो गए, आ, फिर हमारे पास स्पेसिमेन हो गए, हम ब्लड लेते हैं, यूरिन लेते हैं, उनके आ, सारे जिसमें हम कलेक्शन लेते हैं उनका डब्बा हो गया, और भी बहुत सारी चीज़ें, कैथेटर हो गया, आईवी बोतल्स हो गए। ये किस चीज़ें में आएंगे? ये Medical West में आएंगे। दूसरा मैंने लिखा है hazards chemical waste. Hazard chemical waste जैसे कि बहुत सारे रिएजेंट्स हो गए, केमिकल्स हो गए, आ, अगर वो ख़त्म हो जाते हैं, उनमें थोड़ा थोड़ा केमिकल बचा रहता है तो हमें भी उन्हें आ, फेंकना होता है, तो हम उन्हें कहाँ फेंकेंगे? ये एक तरह का Medical West है। नेक्स्ट है गार्बेज। बहुत सारे रैपिंग बैग्स में वो पैक होकर आते हैं, कई बार कार्टून में, प्लास्टिक के डब्बों में वो पैक होकर रिएजेंट्स आते हैं और हम ट्रांसपोर्ट करते हैं तो बहुत सारे हमारे पास गार्बेज उत्पन्न हो जाते हैं, तो नॉर्मल गार्बेज होते हैं। तो मुख्य रूप से तीन तरह के हम लोग वेस्ट को जनरेट करते हैं। आपको तीनों समझ में आ गया होगा। अब पढ़ेंगे हम कि किन किन वेस्ट को हम किस किस तरह के बैग में डालते हैं, किस किस तरह के कंटेनर में डालते हैं। आप कभी हॉस्पिटल गए होंगे या फिर आप किसी कॉलेज में पढ़ रहे होंगे तो वहाँ के लेबोरेटरी को आपने ध्यान से देखा होगा, तो आपको कंटेनर मिलेंगे, वो कोई रेड कलर का होगा या फिर प्लास्टिक के बैग मिलेंगे आप सबों को। वो प्लास्टिक का बैग किसी भी बाल्टी वगैरह में लगाया जाता है, वो रेड कलर का होगा, येलो कलर का होगा, ब्लैक कलर का होगा। आपने कई बार वाइट कलर के देखे होंगे, ब्लू कलर के देखे होंगे। अगर आपने ऐसा नहीं देखा है तो आप अपने थोड़ा सा शहर मोहल्ले को याद करें और वहाँ पे आपने दो तरह के देखे होंगे, दो तरह के कचरे के डब्बे देखे होंगे। अभी मोदी जी की तरफ से बहुत सारी चीज़ें जो चलाई जा रही थी स्वच्छता अभियान, तो उसमें आपने दो तरह के डब्बे देखे होंगे। एक में लिखा हुआ रहता है सूखा कचरा और एक में लिखा हुआ रहता है गीला कचरा, शायद ग्रीन और ब्लू कलर के डब्बे होते हैं, आपने ज़रूर देखा हो। तो ठीक वैसे ही हमारे लेबोरेटरी में भी ऐसे डब्बे, ऐसे प्लास्टिक बैग अवेलेबल होते हैं, तो उनका यूज अब हम सभी समझेंगे।
चलिए, तो ये पांच बॉक्स आप सबों को मैं दिखा रहा हूँ। ये पहला हम बात करेंगे ब्लैक के बारे में। ब्लैक कंटेनर कह सकते हैं, ब्लैक प्लास्टिक बैग कह सकते हैं, जिसमें कि हम नॉन इन्फेक्टेड वेस्ट, ध्यान रखें नॉन इन्फेक्टेड वेस्ट मतलब जो कि इन्फेक्टेड से उनका कोई भी रिलेशन ना हो, general waste things that has no been in connect with the patient, किसी भी तरह का कनेक्शन उन, उनका पेशेंट के साथ नहीं होना चाहिए, या फिर किसी भी तरह के ब्लड से, बॉडी फ्लूइड से, सब्सटेंस से, मतलब मेडिकल से रिलेटेड कोई बात होनी ही नहीं चाहिए। ऐसे जब गार्बेज होंगे हमारे पास, ऐसे कूड़े जो हमारे पास होंगे, उन्हें किस में हमें डालना है, उन्हें हम मैनेज करने के लिए black plastic bag, black container, black dustbin में डालेंगे। क्या क्या हो सकती हैं ये सारी चीज़ें? एग्जाम्पल के लिए मैं मान सकता हूँ ऑफिस पेपर हो सकते हैं, क्लिनिकल वेस्ट जैसे कि हम कह सकते हैं उसको किचन वेस्ट कुछ हो सकते हैं आपके, क्योंकि लेबोरेटरी में कई बार किचन होते हैं, हम खाना पीना भी करते हैं, तो वो आ, कुछ हम जैसे कि आ, देखें तो जर्नल रूप से कुछ प्लास्टिक्स, कुछ अभी मैं रैपर्स की बात कर रहा था, कार्टून्स की बात कर रहा था, जो कि इन्फेक्टेड ना हो, इंक्स हो सकते हैं, पेन हो सकता है, जो हमारे लेबोरेटरी में अधिकतर यूज़ होते हैं। हम उन्हें किस में डालेंगे? ब्लैक कंटेनर में डालेंगे। और ब्लैक कंटेनर में डालने के बाद हम इसे श्योर्ड लैंड फिलिंग कराते हैं। मतलब हमारे पास कचरा तो जमा हो गया, लेकिन अब हम इनका क्या करेंगे, तो हम इन प्लास्टिक बैग को ऊपर के मुंह के तरफ से बांधते हैं और इन्हें आ, हम क्या करते हैं, ज़मीन में दबा देते हैं। क्या करते हैं? ज़मीन में दबा देते हैं। अब हम आएंगे इन्फेक्टेड वेस्टेड की ओर। किसके तरफ? Infected waste. इन्फेक्टेड वेस्ट क्या है? इन्फेक्टेड वेस्ट है, जब पहला मैं बैग की बात करूंगा तो हम रेड बैग की बात करेंगे, red plastic bag. Red plastic bag में हम जितने भी तरह के माइक्रोबायोलॉजिकल, बायोटेक्नोलॉजिकल, फिर हम लेबोरेटरी सैंपल्स और कंटामिनेटेड सॉलिड वेस्ट को रख सकते हैं। जैसे हम कैसे इसमें क्या एग्जांपल दे सकते हैं, इसमें हम एग्जांपल दे सकते हैं आईवी बॉटल्स का, कैथेटर का, यूरिन बैग का, सिरिंज का, ट्यूब्स का, बोतल्स का, जितने तरह के प्लास्टिक बोतल्स वगैरह रिएजेंट के हो सकते हैं हम इनमें डाल देंगे। फिर ग्लव्स का, ब्लड ट्रांसफ्यूज़न सेट्स जो होते हैं, हम कई बार Blood banking में ब्लड ट्रांसफ्यूज़न सेट्स जो होते हैं वो रेड प्लास्टिक बैग में ही मैनेज किए जाते हैं। इन्हें हमें डीप ब्रिलियंट करने से पहले, डीप ब्रिलियंट का क्या मतलब होता है, B U R I A L, deep burial का क्या मतलब होता है? डीप ब्यूरियल का मतलब होता है कि बहुत ही ज़्यादा गहराई में इसे दबाया जाता है, क्योंकि इसे कंपोस्ट होने में, इसे गलने में, सड़ने में काफ़ी लंबे समय का वक्त लगता है। लेकिन इससे पहले हम जितने भी सारी चीज़ें फेंकेंगे इन्हें ऑटोक्लेव कर लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। प्लास्टिक बॉटल्स को, कैथेटर को, यूरिन बैग्स को, इन्हें हम ऑटोक्लेव करके ही फेंकें। ऑटोक्लेव से क्या होता है, अगर इसमें किसी भी तरह की स्पोर भी जनरेट हो रहे होंगे, हम उनमें मुख्य रूप से डिसइनफेक्टेड करने का काम करते हैं। डिसइनफेक्टेड करके ही हमें किसी भी चीज़ का निराकरण करना चाहिए, हमें किसी भी चीज़ को वेस्ट मानकर उसे फेंकना चाहिए। अगर वेस्ट नहीं मानेंगे, अगर हम ऐसे ही फेंक देते तो कई बार पशु पक्षी उन्हें जाकर खाने लगते हैं प्लास्टिक कुछ खाना समझकर, तो आजकल प्लास्टिक भी बहुत ज़्यादा यूज होने लगा है, तो उसके चलते भी बहुत सारी परेशानियां होने लगी है। आइए हम तीसरे बैग की ओर बढ़ते हैं, yellow plastic bag. Yellow plastic bag क्या है? येलो प्लास्टिक बैग में हम क्या कर सकते हैं, जितने भी तरह के टिश्यू ऑर्गन हैं, हम एक तरह से इसे कहते हैं ह्यूमन बॉडी वेस्ट हम इसमें यूज करते हैं। देखिए एक सिंबल भी बनाया गया होगा जिसमें मनुष्य का चित्र है, तो ह्यूमन बॉडी वेस्ट के रूप में हम इसे जानते हैं, जिसे हम लोग यूज़ करते हैं। क्या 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 कर सकते हैं, टिश्यू, अगर ऑटोप्सी हो रहा है, बायोप्सी हो रहा है, तो टिश्यू को कई बार काट के निकाला जाता है, तो हम इन्हें टिश्यू रख सकते हैं। ऑर्गन्स, कई बार ऑर्गन्स को रखने की ज़रूरत पड़ती है, तो हम बॉडी के ऑर्गन्स को रख सकते हैं, बॉडी पार्ट्स को रख सकते हैं। और फिर हम क्या कर सकते हैं, ब्लड स्टैंड कॉटन जो हमारे पास होते हैं, हम जो ऑपरेशन ऑपरेशन के दौरान हम उसको भी येलो में रख सकते हैं। फिर जितने भी तरह के ब्लड स्टेन हम करते हैं, बहुत बार ब्लड स्टेन जिसे हमें डिस्पोज भी करना होता है, यानी ह्यूमन से रिलेटेड जितने चीज़ होते हैं वो आपको किस में आए जाएंगे, तो वो आपको आ जाएंगे येलो बैग में। येलो बैग में हम टिश्यू, ऑर्गन, बॉडी पार्ट्स, ये सब एनिमल वेस्ट, हम सभी माइक्रोबायोलॉजिकल, बायोटेक्नोलॉजिकल सॉलिड वेस्ट का उपयोग कर सकते हैं। कई बार हम बहुत सारे जगह में ब्लू और वाइट को एक साथ देखते हैं, और कई बार ऐसा भी होता है कि हम ब्लैक को और ब्लू को एक साथ रखते हैं। तो ब्लू में हम किन सारी चीज़ों को रख सकते हैं, तो ब्लू में हम सभी सिरिंज को रख सकते हैं, ग्लव्स को रख सकते हैं, पेट्री डिस्क से जो वेस्ट होता है, आ, हम पेट्री डिस्क अगर फेंकना हो, प्लास्टिक वेस्ट हम उसमें फेंक सकते हैं। जितने भी तरह के प्लास्टिक से वेस्ट जनरेट होते हैं, जैसे प्लास्टिक बोतल हो गया या फिर और भी जितनी सारी चीज़ें हैं हम इसमें यूज कर सकते हैं। ब्लू और वाइट आमतौर पर कभी-कभी साथ देखे जाते हैं। जैसे कि हम वाइट की बात करें तो वाइट में हम शार्प चीज़ों को रखते हैं, क्योंकि वो हमें दिखाई गया और दूर से ही हम समझ जाए। जैसे कि निडल का निडल का पार्ट्स हो गया, जिसे हम लोग निडल कहते हैं, वो हम उसमें रख सकते हैं, अलग से हम उसमें रखेंगे। और कभी-कभी कभी-कभी होता है कि हमारे हाथ से कांच वाँच टूट जाती है, बीकर टूट जाता है, ट्यूब्स टूट जाते हैं, तो जितने शार्प नुकीले चीज़ होंगे आप इन्हीं का ध्यान रखें, हम उसको इसमें डालकर वाइट में डालकर रख सकते हैं। और ब्लू की बात करें तो हम इसमें जितने भी तरह के बॉटल्स होंगे हम इसमें रख देंगे। सिरिंज को रख देंगे, नीडल्स को वाइट में रखेंगे और सिरिंज के प्लंजर को, जो हम उसको प्लंजर वाला भाग कहते हैं, उसको हम ब्लू में रख सकते हैं। तो ये बेस्ट मैनेजमेंट था। और ब्लू को, ब्लू बैग में हम जितनी सारी चीज़ों को रखते हैं तो इसका रिसाइकल भी किया जा सकता है, लेकिन हम शार्प चीज़ों को रिसाइकल नहीं करते हैं, इसे भी हम निराकरण कर देते हैं। तो ये था वेस्ट मैनेजमेंट, किस तरह से हम Biomedical Waste management को हैंडल करते हैं, किस तरह से हम Biomedical Waste management को समझते हैं। तो उम्मीद है आप सब समझ पाए होंगे। आप सभी समझ गए होंगे तो प्लीज़ एक कमेंट्स कर दें, नए हो तो सब्सक्राइब करें, एक लाइक तो बनता है। और नीचे नंबर दिया गया है notes के लिए, क्लासेस के लिए, ईमेल आईडी है, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, टच में रह सकते हैं। Thank you, thank you everyone. Topic समझ में।